नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके विवाह में लगातार विलंब हो रही है, रिश्ते आते हैं, बात भी होते हैं, लेकिन कोई भी रिश्ता शादी में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा है, या फिर आपकी उम्र तीस के ऊपर जाने लगती है, तो आपके माता पिता को भी आपके विवाह की चिंता होती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा आजमाया हुआ उपाय बता रहा हूँ, यदि आप इस उपाय को श्रद्धा नियम के साथ करेंगे तो आपकी शादी निश्चित ही होगी। दोस्तों, कई बार ग्रहों के ऐसे कंडीशन बन जाती है कि शादी में लगातार विलंब होता जाता है। दोस्तों, अभी मैं जो आपको उपाय बता रहा हूँ, यह उपाय आपको शुक्ल पक्ष में पाँच दिन लगातार करना है। शुक्ल पक्ष के पाँच दिन कौन से होते हैं? जो पूर्णिमा के पहले के पाँच दिन है, उस दिन से करनी है। पूर्णिमा के पहले के पाँच दिन आप गिनेंगे तो एकादशी आती है, तो आपको शुक्ल पक्ष की एकादशी से यह कार्य शुरू करनी है। फिर पाँच दिन होते होते आपकी पूर्णिमा आ जाएगी। तो दोस्तों, यह उपाय आपको सुबह सुबह ही करनी है। आपको एक पान का पत्ता लेना है जिसमें किसी भी प्रकार का छेद ना हो, एकदम साफ होना चाहिए। एक साफ सुथरी सुपारी उस पान के पत्ते में रखनी है, सुपारी भी खंडित नहीं होनी चाहिए और एक हल्दी की गांठ उस पान के पत्ते में रखनी है। उसके बाद इस पान के पत्ते को सुबह सुबह शिव जी के मंदिर लेकर जानी है। सबसे पहले वहां जाकर एक जल से भरे लोटे से शिव जी को अभिषेक करना है। इसके बाद जो यह पान का पत्ता है जिसमें हल्दी की गांठ और सुपारी है, उसे शिवलिंग पर अर्पित करना है और मन में अपनी शादी की मनोकामना करनी है। तो दोस्तों, यह उपाय कोई भी कर सकता है। माता पिता अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं, बहन अपने भाई को लेकर कर सकता है, भाई अपनी बहन को लेकर कर सकते हैं, या फिर खुद कर सकते हैं, परिवार का कोई भी सदस्य कर सकता है। तो दोस्तों, यह सब अर्पित कर देने के बाद आपको मन ही मन ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करनी है। अब मैं आपको दूसरा उपाय बता रहा हूँ। दूसरे उपाय में आपको गेहूं के आटे के पेड़े बनाने हैं। आपको थोड़ा सा आटा लेना है, थोड़ा सा गुड़ मिलाना है और थोड़ा सा गंगा जल मिला देना है। ऐसे आपको दो पेड़े बनाने हैं। फिर उस पेड़े में थोड़ी सी हल्दी लगा देनी है। उसके बाद उसे गौ माता को खिला देनी है। दोस्तों, यह कार्य भी आपको पाँच दिन करना है। यह भी एकादशी से शुरू करनी है और पूर्णिमा आते आते यह कार्य भी समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, अगर यह उपाय बच्चे के माँ बाप कर रहे हैं तो उन्हें बच्चे के माथे में उस पेड़े को सात बार क्लॉकवाइज घुमाकर गौ माता को खिला देनी है। यदि बच्चे घर में नहीं है तो फोटो के ऊपर में से भी सात बार घुमाकर गौ माता को खिला सकते हैं। तो दोस्तों, यह उपाय जरूर करें, जितनी भी बड़ी बाधाएं हैं सब समाप्त हो जाएगी और आपकी शीघ्र विवाह की संभावना बढ़ेगी। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।